आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी यूज़ करते हैं वीवो का मोबाइल और अगर आप अपने default browser को चेंज करना चाहते हैं, यानी कि अगर कोई व्हाट्सअप या फेसबुक पर कोई लिंक आता है तो वो आपके वीवो के ब्राउज़र में ओपन होता है, तो आप उसे क्रोम पर कैसे सेट कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको थोड़ा नीचे जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोर सेटिंग्स या फिर एडिशनल सेटिंग्स, तो आपको इस पर टच करना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा परमिशन मैनेजमेंट, तो यहाँ पर आपको परमिशन मैनेजमेंट पर टच करना है। और इस पर टच करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और आपको नीचे डिफ़ॉल्ट ऐप्स सेटिंग्स का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर टच करना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक ऑप्शन ब्राउज़र का, तो ब्राउज़र पर टच करिए। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगा क्रोम, आप इसे यहाँ से क्रोम पर टच कर दीजिए और यहाँ पर आपका default browser अब क्रोम सेट हो जाएगा, यानी कि अब कोई भी लिंक अगर आप ओपन करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली क्रोम में ही ओपन होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें।